जय माता रानी दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Radha Krishna Official में। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी ज़रूर लिखे। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम पौष मास के कृष्ण पक्ष के प्रदोष व्रत की कथा सुनेंगे। तो आप लोग वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। तो 2024 में प्रदोष व्रत हम कब करेंगे पौष मास का? तो 9 जनवरी को। दिन क्या है? मंगलवार। इस पर एक वीडियो मैं बना करके अपने चैनल पर रखी हूँ, आप लोग उसको चेकआउट कीजिएगा, आप लोगों को मिल जाएगा। पूजा से संबंधित सारी जानकारी आप लोगों को मिलेगा, तो उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, इसमें कथा हम श्रवण करते हैं। तो चलिए कथा को शुरू करते हैं। प्रत्येक माह में जिस तरह दो एकादशी होती है, उसी तरह दो प्रदोष भी होते हैं। हिंदू मान्यता के अनुसार एकादशी को हम भगवान विष्णु के स्वरूप मानते हैं, वैसे ही ठीक प्रदोष को भगवान शिव के स्वरूप माना गया है। दरअसल इन दोनों व्रतों के करने से चंद्रदेव का दोष दूर होता है। तो चलिए दोस्तों, कथा को शुरू करते हैं। प्राचीन काल में एक गरीब पुजारी रहता था। पुजारी मंदिर में पूजा पाठ करता था। जब पुजारी की मृत्यु हो गई तो मृत्यु के बाद उसकी विधवा पत्नी अपने भरण पोषण के लिए पुत्र के साथ मिलकर भीख मांगती थी। सुबह से शाम तक भीख मांगती थी और शाम तक घर वापस आती थी। एक दिन पुजारी की पत्नी का मुलाकात विदर्भ देश के राजकुमार से हुआ, जो अपने पिता के मृत्यु के बाद दर दर भटक रहा था। राजकुमार का यह हाल पुजारी के पत्नी से देखी नहीं गई। तब पुजारी के पत्नी ने उस राजकुमार को अपने साथ अपने घर लेकर के आई और अपने पुत्र के समान रखने लगी। एक दिन पुजारी की पत्नी अपने साथ दोनों पुत्रों को शांडिल्य ऋषि के आश्रम में लेकर के गई। वहां उसने ऋषि से शिव जी के प्रदोष व्रत की कथा एवं पूजा विधि जानी और घर जाकर अब वह भी प्रदोष व्रत करने लगी। एक बार दोनों बालक वन में घूम रहे थे। उनमें से पुजारी का बेटा तो घर लौट आया, परंतु राजकुमार वन में ही रह गया। उस राजकुमार ने गंधर्व कन्या को क्रीड़ा करते हुए देखा तो उनसे बात करने लगा। उस कन्या का नाम था अंशुमति था। उस दिन वह राजकुमार घर देरी से लौटा। राजकुमार दूसरे दिन फिर उसी जगह पहुंचा जहां अंशुमति अपने माता-पिता से बात कर रही थी। तभी अंशुमति के माता-पिता ने उस राजकुमार को पहचान लिया तथा उससे कहा कि आप विदर्भ नगर के राजकुमार हो ना? आपका नाम धर्मगुप्त है ना? अंशुमति के माता-पिता को वह राजकुमार पसंद आ गया और उन्होंने कहा कि शिव जी के कृपा से हम अपनी पुत्री का विवाह आपसे करना चाहते हैं, क्या आप इस विवाह के लिए तैयार हैं? तब राजकुमार ने कहा, जी बिल्कुल। तब राजकुमार और अंशुमति का विवाह पूरे विधि विधान के साथ संपन्न हुआ। तब बाद में राजकुमार ने गंधर्व के विशाल सेना के साथ विदर्भ पर हमला किया और घमासान युद्ध किया। युद्ध के बाद राजकुमार ने विजय प्राप्त की और वो अब राजकुमार ने वह अपनी पत्नी के साथ राजभवन में आराम से सुख चैन से रहने लगे। तब राजकुमार ने वहीं पे पुजारी की पत्नी और पुत्र को आदर सम्मान के साथ वहाँ ले आया और साथ में रखने लगा। तब पुजारी की पत्नी तथा पुत्र के सभी दुख दरिद्रता दूर हो गई और वे दोनों सुख से अपना जीवन व्यतीत करने लगे। ऐसे ही दिन बीतता गया। तब एक दिन अंशुमति ने राजकुमार से पुजारी और उसके पुत्र के बारे में पूछा कि इसका क्या कारण है, ये लोग हमारे साथ क्यों रहते हैं। तब राजकुमार ने अपनी पत्नी अंशुमति को अपने पीछे का कारण बताया। तब राजकुमार ने अंशुमति से अपने जीवन की पूरी बात बताई और साथ ही प्रदोष व्रत का महत्व और प्रदोष व्रत के से प्राप्त फल से भी अवगत कराया। उसी दिन से दोस्तों प्रदोष व्रत की प्रतिष्ठा एवं महात्मा बढ़ गया। मान्यता अनुसार लोग यह व्रत करने लगे। कई जगहों पर अपने श्रद्धा के अनुसार स्त्री एवं पुरुष दोनों ही इस व्रत को करते हैं। इस व्रत के करने से दोस्तों मनुष्य को अभिष्ट धन और प्रतिष्ठा की प्राप्ति होती है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, ये प्रदोष व्रत की कथा यहीं तक का था। कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे वीडियो का नए नोटिफिकेशन आप सभी के पास सबसे पहले पहुंचे। और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा क्योंकि आपकी एक लाइक से मुझे बहुत ही मोटिवेट मिलता है। तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।